नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रविंद्र कुमार महतो एक बार फिर अपने YouTube channel RKTC DHANBAD पर आप लोगों का स्वागत करता हूं। हम लोग DC MACHINE डिस्कस कर रहे थे और आज इस सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे DC MOTOR का introduction और operating principle. ठीक है, तो चलिए DC MOTOR का introduction देख लेते हैं। तो DC MOTOR क्या करता है? Converts electrical power into mechanical power, यानी एक DC MOTOR जो है इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है। यहाँ देखिए एक ब्लॉक डायग्राम में DC MOTOR बनाया हुआ है। ठीक है, इसका इनपुट टर्मिनल्स पर जो है हमने डीसी सप्लाई यहाँ पे दिया है और इस तरह से यहाँ पे आपका आपका सप्लाई वोल्टेज भी हो गया और सप्लाई करंट आई हो गया। ठीक है, और इस तरह से यहाँ पे इनपुट पर आप जो है इलेक्ट्रिकल पावर अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ ध्यान रखना है कि हमारा सप्लाई वोल्टेज डीसी में है। ठीक है, तो चलिए सप्लाई वोल्टेज को डीसी रखते हुए हम यहाँ पे इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट कर रहे हैं। तब होता क्या है कि इस मोटर का शाफ्ट जो है वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन पर किसी खास स्पीड पर घूमने लगता है। हम मान लेते हैं कि ये यहाँ का जो शाफ्ट है वो एन आरपीएम स्पीड पर घूम रहा है और इस तरह से शाफ्ट पर हम लोगों को मैकेनिकल पावर आउटपुट के रूप में प्राप्त होगा और ये आउटपुट पावर जो है वो किसी मैकेनिकल लोड को हैंडल करने के लिए आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका एक DC MOTOR जो है वो इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब कहता है कि construction is similar to that of a DC generator, यानी एक DC MOTOR का कंस्ट्रक्शन जो है वो डीसी जनरेटर जैसा ही होता है। ठीक है, अब कह रहा है operating principle is based on Fleming's left hand rule, यानी DC MOTOR जो है उसका operating principle जो है वो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पर आधारित है। तो चलिए हम लोग फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल को थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेते हैं। ये देखिए लेफ्ट हैंड का तीन finger, four finger, middle finger और थंब। ठीक है, ये तीनों ही फिंगर को जो है लेफ्ट हैंड का म्यूचुअली परपेंडिकुलर रखना है, जैसा कि हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। और होता क्या है कि ये जो फोर फिंगर है ये अगर मैग्नेटिक फ्लक्स के डायरेक्शन को दिखा रहा है और ये जो मिडिल फिंगर है वो डायरेक्शन ऑफ करंट दिखा रहा है, then thumb जो है रिप्रेजेंट करता है डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस फोर्स। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। ठीक है, flux current force, flux current force. ठीक है, इसी चीज़ को हम यहाँ पे भी दिखाए हैं कि ये डायरेक्शन अगर फ्लक्स का हो रहा है, ये डायरेक्शन अगर आपका करंट का हो रहा है, then ये डायरेक्शन जो है थंब वाला डायरेक्शन आपका इंड्यूस्ड फोर्स का होता है। तो चलिए फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल जो है हम लोग जो है यहाँ पे समझ लिए हैं और इसी रूल पर आधारित है हमारा DC MOTOR. अब हम लोग DC MOTOR का operating principle समझने का प्रयास करते हैं। तो ये देखिए, सिंप्लिसिटी के लिए मैंने यहाँ पे एक सिंपलेस्ट DC MOTOR बनाया हुआ है। ठीक है, ये देखिए नॉर्थ और साउथ दो मैग्नेटिक पोल्स है और नॉर्थ टू साउथ आपको मैग्नेटिक फ्लक्स का डायरेक्शन प्राप्त हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे जो आर्मेचर है इस पर हम केवल दो ही कंडक्टर कंसीडर किए हैं। कंडक्टर का नाम है ए और बी। दोनों कंडक्टर को मिला करके एक कॉइल का फॉर्मेशन किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। ठीक है, अब ये दोनों ही जो कंडक्टर है उसका कनेक्शन जो है हमारा कम्यूटेटर से हो रहा है। हम मान रहे हैं यहाँ कम्यूटेटर पर जो है सेगमेंट दो ही है सिंप्लिसिटी के लिए। ठीक है, अब क्या है कि यहाँ से जो टर्मिनल्स आपको प्राप्त होता है उस पर हम लोग भी वोल्ट का डीसी सप्लाई दे रहे हैं और इस तरह से सप्लाई वोल्टेज भी हो गया और सप्लाई करंट आपका आई हो गया। ठीक है, यहाँ हमारा सप्लाई वोल्टेज डीसी में है।
इससे क्या होगा कि कंडक्टर्स ए और बी पर जो है करंट फ्लो होगा, जैसा कि दिखाया गया है। कंडक्टर ए पर करंट का फ्लो राइटवर्ड दिखा रहे हैं और कंडक्टर बी पर करंट का फ्लो लेफ्टवर्ड दिखा रहे हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है कि कंडक्टर ए के लिए करंट का फ्लो इनवर्ड है, जिसके लिए हम लोग यहाँ पे क्रॉस सिंबल का इस्तेमाल करेंगे, और कंडक्टर बी के लिए देखिए करंट आउटवर्ड प्राप्त हो रहा है, तो यहाँ पे सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के लिए हम डॉट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो अब देख लीजिए यहाँ पे, ये देखिए फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है, जिसमें क्या है फोर फिंगर, मिडिल फिंगर और थंब जो है लेफ्ट हैंड का, उसको म्यूचुअली परपेंडिकुलर अगर रखा जाए तो अगर फोर फिंगर फ्लक्स का डायरेक्शन को बताता है, मिडिल फिंगर आपका डायरेक्शन ऑफ करंट बताता है, तो थंब जो है डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस फोर्स बताएगा। तो इसी फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल को उपयोग करते हुए हम लोग जो यहाँ DC MOTOR का operating principle को समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर जो कंडक्टर ए और बी था उसी को हम सेक्शनल व्यू में इस तरह से यहाँ पे दिखाए हैं, ठीक है। ये देखिए नॉर्थ और साउथ दो मैग्नेटिक पोल्स हो गया, और ये कंडक्टर ए और कंडक्टर बी यहाँ पे हो गया, और फ्लक्स का डायरेक्शन जो है नॉर्थ टू साउथ इस तरह से आपको दिखाना है। तो अब हम आ जाते हैं कंडक्टर ए पर, ठीक है। तो कंडक्टर ए पर आएंगे तो देखिए क्या है सिचुएशन बन रहा है, फ्लक्स आपका नीचे है, ठीक है, फ्लक्स नीचे है और क्रॉस का मतलब करंट इनवर्ड है, ठीक है। तो इनवर्ड करंट हो गया, तो इस तरह से क्या होगा, डायरेक्शन ऑफ फोर्स आपको इस साइड प्राप्त होगा, ठीक है। ये जो आपका थंब है ये आपको डायरेक्शन ऑफ फोर्स रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरह से यहाँ डायरेक्शन ऑफ फोर्स आपको मिल गया लेफ्टवर्ड, ठीक है। अब हम आ जाते हैं आर्मेचर कंडक्टर बी पर आ जाते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं फ्लक्स का डायरेक्शन क्या है, ये देखिए फ्लक्स का डायरेक्शन नीचे है, ठीक है, फ्लक्स का डायरेक्शन नीचे है और डॉट का मतलब करंट आउटवर्ड, तो करंट का डायरेक्शन आपको ये प्राप्त हो गया, ठीक है। यानी यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ फोर्स जो है इधर आपको प्राप्त होगा। तो यहाँ पे दिखा दिए हैं इंड्यूस फोर्स का डायरेक्शन आपको इस तरह से मिल रहा है। तो इस तरह से हम यहाँ देख रहे हैं कंडक्टर ए और कंडक्टर बी पर जो है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल का प्रयोग करते हुए जो है इंड्यूस फोर्स का डायरेक्शन को हम लोग इस तरह से दिखा सकते हैं, ठीक है। अब क्या है कि यहाँ आर्मेचर पर जो है एक ट्विस्टिंग मोमेंट क्रिएट होता है, एक टॉर्क क्रिएट होता है, जिस टॉर्क को हम लोग टाउ कह रहे हैं, ठीक है। तो tau equal to D cross F लिख सकते हैं और मात्रक मात्रक होता है न्यूटन मीटर। तो ये जो टॉर्क है या ये जो ट्विस्टिंग मोमेंट है ये आर्मेचर को घुमाने का टेंडेंसी रखेगा, ठीक है, ठीक है। अब देखिए क्या है कि एक प्रैक्टिकल DC MOTOR के आर्मेचर पर आते हैं तो हम लोगों को आर्मेचर पर बहुत सारा कंडक्टर मिलता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि ये देखिए नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बीचों बीच से एक परपेंडिकुलर एक्सिस अगर हम लोग ड्रॉ करते हैं तो ये होता है हमारा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस, जिसको हम लोग शॉर्ट में एमएनए से दिखाते हैं। और होता क्या है कि आइडियल केस पर एमएनए पर लाई करने वाले जो कंडक्टर्स होंगे या आर्मेचर कंडक्टर्स होगा उस पर कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होता है और कोई भी करंट नहीं आता है, ठीक है। इसलिए एमएनए पर लाई करने वाले जो कंडक्टर्स है उस पर कोई भी डॉट कोई भी क्रॉस इस्तेमाल नहीं किया गया है। अब देखिए कि एमएनए को छोड़ दीजिए, ठीक है। उसके बाद जो ऊपर वाले कंडक्टर्स हैं वो नॉर्थ पोल के संपर्क में है तो ऊपर वाले कंडक्टर्स पर डायरेक्शन ऑफ करंट के लिए आप क्रॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ देख रहे हैं आप। और ठीक उसी तरह से जो एमएनए के नीचे वाले कंडक्टर्स हैं, ठीक है, वो साउथ पोल के संपर्क में हैं और साउथ पोल के संपर्क में है तो डायरेक्शन ऑफ करंट के लिए डॉट का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये देखिए साउथ पोल के संपर्क में जितने भी आर्मेचर कंडक्टर्स हैं वहाँ डायरेक्शन ऑफ करंट के लिए हम डॉट का प्रयोग किए हुए हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि ये जो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल है वो सारे कंडक्टर्स पर अगर आप अप्लाई करेंगे तो एमएनए वाले कंडक्टर को छोड़ करके सब में आपको फोर्स प्राप्त होगा, ठीक है, according to Fleming's left hand rule. और फोर्स का डायरेक्शन को कुछ आप इस तरह से दिखा सकते हैं। देखिए इस सब फोर्स का डायरेक्शन आप इस तरह से कुछ दिखा सकते हैं। तो ये सारे फोर्स मिला करके जो है यहाँ पे एक रिजल्टेंट ट्विस्टिंग मोमेंट या रिजल्टेंट टॉर्क जो आपको प्रोड्यूस करेगा, जिसको हम टाउ डी कह रहे हैं। और इसी टॉर्क के डायरेक्शन पर जो है आपका आर्मेचर घूमने लगेगा। क्यों? क्योंकि आर्मेचर जो होता है घूमने के लिए फ्री होता है। तो इस तरह से क्या होगा, जो रिजल्टेंट टॉर्क टाउ डी है हम्म, उसी के डायरेक्शन पर जो है आर्मेचर घूमना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। और इस तरह से जो है शाफ्ट पर आपको क्या मिलेगा, मैकेनिकल पावर मिलेगा, और उस मैकेनिकल पावर का जो है उपयोग आप किसी मैकेनिकल लोड को हैंडल करने के लिए कर सकते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।